कहाँ के वो है?
बेगूसराय का।
बेगूसराय के। प्यार का मतलब कैसे उसको जानते थे?
सर जाते थे भी हम भी जाते थे स्कूल पढ़ने में।
हाँ, कितने कितने दिन से अफेयर था?
दो महीना सर दो महीना सर।
हैं? दो महीने से ही भाग के शादी कर लिए हैं।
Yes sir yes sir.
अब क्या दिक्कत?
हसरतों पर रिवाजों का सख्त पहरा है, न जाने कौन सी उम्मीद पर जाकर ये दिल ठहरा है। मेरे आंखों से निकले अश्क की कसम, मेरा प्यार बहुत गहरा है, बहुत गहरा है। दरअसल एक और प्रेम कहानी सामने आई है राजधानी Patna से। एक राजमिस्त्री जिसे काम करते करते एक युवती से प्यार हो जाता है। इन दोनों की मोहब्बत परवान चढ़कर बोलती है और ये दोनों ही अपने घर से भाग निकलते हैं। जैसा कि हर प्रेम कहानी में होता है, माता-पिता युवती के इस रिश्ते को लेकर नाराज हो जाते हैं, उन्हें ये रिश्ता नागवार होता है। और फिर क्या था, युवती को लेकर उन्होंने पुलिस थाने में जाकर शिकायत की और ये कहा कि मेरी बेटी का अपहरण हुआ है। लेकिन इस शिकायत को सिरे से खारिज करने के लिए वो युवक और युवती दोनों ही थाने पहुंचे और उन्होंने बताया कि मेरा अपहरण नहीं हुआ, हम दोनों ही बालिग हैं और अपनी मर्जी से शादी करना चाहते हैं। इसके अलावा क्या कुछ उस प्रेमी युगल ने पुलिस थाने में जाकर गुहार लगाई और किस प्रकार अपनी व्यथा सुनाई है, पूरी खबर आपको विस्तार से बताते हैं। राजधानी Patna से एक अजीबोगरीब घटना सामने आई है। दरअसल एक लड़की अपने प्रेमी को लेकर थाने पहुंची। दोनों ने अपने आप को पति पत्नी बताते हुए पुलिस वालों से मदद की गुहार लगाई। मामला Patna के नौबतपुर थाना इलाके की है। बताया जा रहा है कि बेगूसराय के बरौनी के रहने वाले मुन्ना महतो के पुत्र सुबोध के लिए सुबोध बरौनी से नौबतपुर में राजमिस्त्री का काम करने के लिए आया था। इसी दौरान सुबोध को नौबतपुर इलाके की रहने वाली 20 वर्षीय निधि कुमारी से आंखें लड़ गई और बातचीत शुरू हो गई। फिर मोहब्बत के किस्से गढ़े जाने लगे और दोनों एक दूसरे से मिलना जुलना शुरू कर दिए और फिर दोनों ने ही घर बसाने का फैसला ले लिया। दो महीने गुजर जाने के बाद उन दोनों ने जब शादी करने का फैसला लिया तो उनके घर वालों को उनका रिश्ता नागवार गुजरा। फिर क्या था, निधि अपनी नई दुनिया बसाने के लिए अपने घर से भाग निकली। आखिर में उसे अपनी मोहब्बत तो मिल गई, लेकिन परिवार वाले अपनी लाडली को कैसे यूं ही जाने देते। तो लड़की के मां ने प्रेमी सुबोध के खिलाफ नौबतपुर थाना में निधि के अपहरण का मामला दर्ज करा दिया। पुलिस तक मामला पहुंचते ही उन्होंने सुबोध के परिवार वालों से निधि को सुरक्षित घर वापस भिजवाने का दबाव बनाना शुरू किया। लेकिन इन सब के बीच लड़की अपने प्रेमी को लेकर थाने पहुंची और उसने पुलिस को बताया कि हम दोनों ही बालिग हैं और मेरा अपहरण नहीं हुआ, मैं अपनी मर्जी से घर से भागी थी, मैं सुबोध से बेपनाह मोहब्बत करती हूँ। दोनों ने शादी भी कर ली, लेकिन मेरे घर वाले साथ नहीं रहने दे रहे।
इससे पहले वो दोनों बरौनी भागे थे। बरौनी में ही दोनों ने एक मंदिर में शादी की। लड़की ने अपने घर वालों के ऊपर आरोप लगाया कि परिजनों द्वारा उसके ससुराल के लोगों को परेशान किया जा रहा है। वहीं नौबतपुर थाना अध्यक्ष सम्राट दीपक ने बताया कि दोनों की को बरामद कर एक का बयान दर्ज कराने के लिए दानापुर न्यायालय में भेज दिया गया है। न्यायालय के आदेश पर आगे की कार्रवाई की जाएगी।
हम अपने मर्ज़ी से किए, दोनों मर्ज़ी से किए हैं।
हाँ कहाँ के रहने वाला आप हैं?
हम बेगूसराय के रहने वाले हैं।
हाँ कैसे जानते थे इनको?
हम विक्रम में काम कर रहे थे चुनाई प्लास्टर का तो उसी में संपर्क हुआ था।
आँय? हाँ क्या काम करते थे? अच्छा। हाँ तो दिक्कत क्या हो रही है?
दिक्कत यही हो रहा है कि।
बहक जाने दो मुझे मेरे यार की मोहब्बत ने, ये वो नशा है जो सर से उतरता ही नहीं। कुछ ऐसा ही हुआ सुबोध और निधि के साथ। हालांकि इन दोनों की कहानी आगे तो बढ़ी, प्रेम कहानी मुकम्मल भी हुई, लेकिन कहीं ना कहीं अपनी लाडली को लेकर परिजन परेशान हैं और लगातार इस बात की कोशिश में हैं कि किसी भी तरीके से निधि अपने घर को वापस लौट जाए। हालांकि निधि पर मोहब्बत का फितूर इस कदर सवार हुआ कि उसने सुबोध के साथ शादी रचा ली है और अब वो उसकी जिद है कि वो उसके साथ ही अपने आगे की ज़िंदगी गुजारेगी। हालांकि इसको लेकर न्यायालय आगे का फैसला सुनाएगी, वो भी। <clears throat> आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आई हो तो इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।